कारक केस इस प्रकार लिखा जाए माँ बच्चों हल्वा बना रही हैं बच्चे मैदान खेल रहे हैं ये वाक्य आपको समझ में आए नहीं न क्योंकि ये वाक्य कारक के लिए में रहित हैं कारक ही संबंध जोड़ने का काम करते हैं ये संग्या और सर्वनाम के साथ आते हैं अतहा हम कह सकते हैं कि जो शब्द संग्या या सर्वनाम का वाके से संबंध जोडने का काम करते हैं वे कारक कहलाते हैं कारक के मुख्य तह आठ भेद होते हैं कारक के भेद कर्टा, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण, संबोधन प्रतेक भेद के अपने कुछ कारक चिन्ह होते हैं, जो निमने लिखे थें कारक, कर्ता कारक, नॉमिनेटिव केस, विभाक्त चिन्ह ने, कर्म कारक, अबजेक्टिव केस, विभाक्त चिन्ह को, करण कारण, इंस्ट्रुमेंटल केस, विभाक्त चिन्ह से के द्वारा, कारक, संप्रदान कारक, देटिव केस, विभाक्त चिन्ह के लिए को, कारक अपादान कारक, अबलेटिव केस, विभक्त चिन्ह से अलग होना कारक संबंध कारक, पोजेसिव केस, विभक्त चिन्ह का, की, के, ना, नी, ने, रा, री, रे कारक अधिकरण कारक, लोकेटिव केस, विभक्त चिन्ह में, पर कारक, संबोधन कारक, वो केतिव केस, विभक्त चिन्ह, है, अरे, ओ, कर्ता कारक, ने जिसके बारे में बात की जाती है, वह कर्ता कारक कहलाता है, जैसे नीलम ने पुस्तक खरी दी, पुस्तक किस ने खरी दी? नीलम ने यहां नीलम ने कर्ता कारक है, कर्म कारक को जिस पर कर्ता की क्रिया का प्रभाफ पड़े वह कर्मकारक कहलाता है जैसे राम ने सोहन को पत्र लिखा राम ने किसको पत्र लिखा? सोहन को यहां सोहन को कर्मकारक है कर्णकारक से के द्वारा काम करने के लिए कर्ता को जिस साधन की आवशक्ता होती है वह करण कारक कहलाता है जैसे बच्चा खिलोने से खेल रहा है बच्चा किस से खेल रहा है? खिलोने से यहाँ खिलोने से करण कारक है संप्रदान कारक के लिए को जिसके लिए क्रिया होती है या करता जिसके लिए काम करता है वह संप्रदान कारक कहलाता है जैसे मा बच्चे के लिए दूद लाई मा किस के लिए दूद लाई? बच्चे के लिए यहां बच्चे के लिए संप्रदान कारक है अपादान कारक से अलग होना संग्या या सर्वनाम के जिस रूप से गिरने, दूर होने, अलग होने के भाव का पता चले उसे अपादान कारक कहते हैं जैसे आस्मान से वर्षा की बूंदे गिर रही है वर्षा की बूंदे कहां से गिर रही है? आस्मान से यहां बूंदे आसमान से अलग हो रहे हैं इसलिए अपादान कारक है संबंध कारक का, की, के, ना, नी, ने, रा, री, रे संग्या या सर्वनाम का वहरूप जो किसी वस्तु या व्यक्ति का संबंध दूसरी वस्तु या व्यक्ति से बताए, उसे संबंध कारक कहते हैं जैसे मैं भारत का नागरिक हूँ, मैं किसका नागरिक हूँ? भारत का यहां भारत के साथ नागरिक का संबंध है, इसलिए ये संबंध कारक है अधिकरण कारक में पर जिस शब्द से कारे के होने के स्थान की जानकारी मिले उसे अधिकरण कारक कहते हैं जैसे तान्या बिस्तर पर बैठी है तान्या किस पर बैठी है बिस्तर पर यहां बिस्तर पर अधिकरण कारक है संबोधन कारक हे अरे ओ जिस शब्द में किसी को बुलाने पुकारने अथ्वा संबोधित करने का भाव नहीं थो उसे संबोधन कारक कहते हैं जैसे हे इश्वर हम पर कृपा करो किसे संबोधित किया है हे इश्वर को यहां हे इश्वर संबोधन कारक है विशेश कारक लगने पर संग्या सर्वनाम तथा विशेशन तीनों का रूप बदल जाता है वह औरत मूल रूप उन औरतों ने कारक लगने पर आओ पाठ दोहराएं कुछ शब्द संग्या अथ्वा सर्वनाम का संबंध वाके के अन्य शब्दों से जोडते हैं उन्हें कारक कहते हैं कारक विशेश चिन्हों से प्रदर्शित किये जाते हैं इन्हें विभक्ति चिन्ह या परसर्ग कहते हैं कारक के आठ भेधें करता कारक, काम करने वाला कर्म कारक, जिस पर काम हो करण कारक, काम करने का साधन, संप्रदान कारक, जिसके लिए काम होता है अपादान कारक, अलग होना, संबंध कारक, एक दूसरे से संबंध अधिकरन कारक, कारे के स्थान की जानकारी, संबोधन कारक, पुकारना या बुलाना लिग स्टार्म jonग Did 29 ौ झारे के सकते shuttle झारे कर दो रसेली कारणा बुछ कारे कामाल झारे करने पहक कार से आदा